नमस्य दोस्तों मेरा नाम सचीन और आप से भी का स्वागत है S.S.A.D.O.L.E.S. YouTube चानल में तो इस YouTube चानल में हम बात करते हैं अलग-अलग कार्स के बारे में, बाइक्स के बारे में तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कार है, कार के कितने सारे पार्स है वो कार का पार्स का क्या मतलब है और किस लिए उपयोग में आते है ये सारी information इस वीडियो में लेने वाले हैं तो अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे और बाजु वाला जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजे ताकि आने वाला हार एक नए वीडियो आपके बाद जल से जल पोच सके चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं गाड़ी के कितने सारे पार्ट से और उसके क्या-क्या नाम है तो दोस्तो सबसे पहले हम फ्रंट साइड की बात कर लेते हैं तो फ्रंट में आपको यहाँ पे हेडलाइट मिलेगी हेडलाइट के बाद इंडिकेटर उसमें इंटिग्रेटर रहते हैं बहुत सारे कंपनी के वहिकल में वो अलग से भी आती है तो headlight आपको पता है कि उजाला देना मतलब प्रकाश देना इसके बाद indicator का काम है मतलब left और right उसकी side देना इसके बाद यहाँ पे आपको grill है grill का जो काम है मतलब जो air होती है वो engine तक पहुचाना और engine को थंडा रखना इसके बाद यहाँ पे company का logo मिल जाता है अलग-अलग company का logo आपको grill में मिल जाएगा उपर या नीचे भी मिल जाता है इसके बाद यहाँ पे आपको fog lamp मिल जाते है बहुत सारी company के fog lamp आपको vehicle के साथ fitted आर जाते है और बहुत सारे लोग उसको after market भी लगा देते है इसके बाद number plate इसके बाद हम bumper की बात कर लेते हैं तो bumper है अपको left wheel से right wheel तक आपको देखने को मिलेगा जो बड़ा एक part है यहाँ से जो चालू होता है वहाँ तक bumper का जो काम है जो front fascia का जो सबसे lower part है वो यहाँ पे आपको feet दिखाई देता है इसके बाद यहाँ पे यह है bonnet जो engine जो करता है इसके बाद यहाँ पे windshield है मतलब front की काच है उसमें से अपको vision मिलती है इसके बाद यहाँ पे wipers दिए है wipers का काम है जो windshield को अच्छी तरह से साफ रखना इसके बाद यहाँ पे washers दिए है washers में से पानी निकल के आता है और windshield को साफ कर देता है तो यह ता पूरा front fascia के सारे पार्ट तो दोस्तों हम इसके बाद साइड की बात कर लेते हैं साइड में क्या-क्या चीजे लगी है उससे कार पूरी तरह से बनती है तो दोस्तों साइड की बात कर लेते हैं तो साइड में यहां पर आपको एक बड़ा पार्ट देखने को मिल सकता है यहां पर इसको ORVM, मतलब Out Rear View Mirror इसके बाद Rear का डोर मिल जाता है और structure में सबसी बड़ी बात है कि A Pillar, B Pillar और C Pillar, ये पुरे Pillar के उपर ये गाड़ी का जो छट है पुरा रेस्ट हुआ है, इसके बाद जो ये पुरा पार्ट है, इसको रूफ बुला जाता है बहुत सरे जो वेहिकल्स में, यहाँ पे आपको रूफ रेल्स देखने को मिल सकते है और यहाँ पे जो नई जो कार आती है इसमें आपको यहाँ पे सनरूब भी देखने को मिल सकता है तो ये था पुरा side panel, इसके बाद हम rear section की बात कर लेते हैं दोस्तो साइड के जो पार्ट है उसमें और एक चीज़ एड़ कर देता हूँ यहाँ पे आपको मढगार देखने को मिल सकता है और यहाँ पे जो टायर है इसके उपर यहाँ पे आपको स्प्लैश प्रूफ मतलब जो भी आप जब पानी से या कीचर से जब गाड़ी चलाते हो जो कीचर यहाँ पे लग जाता है उसको प्रूफ करता है प्रोटेक करता है इसलिए इसको स्प्लैश प्रूफ ऐसे बोला जाता है तो यह सारा चीज आपको साइड में देखने को मिल सकता है इसके बाद जो रियर सेक्शन की उसकी बात कर लेते है तो यहाँ पे यह साइड पैनल का एक जो पार्ट है तो यहाँ पे जो पैनल है इसको बोला जाता है कौटर पैनल जो एक सबसे बड़ा पार्ट है इस वेहिकल के कार के बुरे स्ट्रक्चर में इसके बाद यहाँ पर आपको bumper मिल जाता है यह भी एक बड़ा पार्ट है कार में जो bumper आपको rear bumper में इसे बोला जाता है जो आपको यहाँ से चालो होता है तो उस side तक एक बड़ा पार्ट है इसके बाद यहाँ पर आपको rear का windshield मिल जाता है यहाँ पर आपको boot मिल जाता है मतल जाती है इंडिकेशन के लिए यहां पर लोगो स्टॉप लैम यह सारी चीज़ें आपको रियर सेक्शन में देखनों को मिल सकती है तो दोस्तों यह था पुरा जो कार के पार्ट्स और उसके कुछ काम हमने इस वीडियो में बताई है आपको यह वीडियो कैसे लगा हमें कमें जरूर पहने और बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट जरूर पहने थैंक्स पर वाचिंग